हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ भारत के मदारिस में तालीम को जड़ीद बनाने मतरसे में जहां आरबी की तालिम होती है, वोई पर हिंदी और इंग्रेशी की तालिम होती है हूं के अबारे हैं हमपे हूमत में खवाली की यादगार परफामन्स मैं कलाम को समझता हूं और इसnew inside लोगों को समझना चाहता हूं और इंटर्टेन्मेंट की दुनिया से कुछ दिल्चस्प खबरे पिशावर मुआके डार्ट्रेड जराथ खैबर पक्तून खुआ पर आज देशितगर्दों की हमले में अब तक कमस कम 11 अफराद के हलाक और 34 के जखमी होने की इतला है हलाके तर ट्रेनिंग इंस्ट्टीट की जएवत दतर तर तलबा थे सक्यर्टी फोर्सेस की जवाबी कादार में तीनों हमलावर मारे गए कल अब शिद्ध पसंद तन्जीम तहरी के तालबान पाकिस्तान ने हमले की जमेदारी कबूल करते हुए दावा किया है कि इसका निशाना इंटेलिजिंस एजिंसी आईसाई का खुफिया दफ्तर था इस वक्त पुफियावर से हमारे नुमाइनदा शमीम शाहिद हमारे साथ है मज़ीद तफ़िलात के साथ शमीम ये बताएगा किया अब टेट्स है क्या आपडेट्स है क्या इलाका क्लियर करा जा चुका है जी अब वो जो रिकर्टर इंस्ट् Speaker के एल जित के हलाकीच के हलाकीचे इस्टर नर्सी इस्टर और र रियाएशी कोर्टर थे उनको क्लियर करा दिया गिया है जो हलाक होने वाले तालेवलें थे जारतर दूब बिरास के हलाकों से उनका तालुक था, उनकी लाशे रवाना कर दी गई है और अब वहाँ पर जो मैन सड़क का पिशार यूर्श्टी रो जो काबल और जलालबा तक जाती है उसको ट्रिफिक के लिए अमदरब के लिए कोल दिया गया है अब वहाँ सुर्टहाल जरा बेहतर है और तालीमी दारों की सेक्यूर्टी की सुर्टहाल के अगर बात करें तो एपिएस के वाके के बाद सेक्यूर्टी बढ़ाई गई थी यह भी एक सरकारी तालीमी दारा है यहां सेक्यूर्टी की इंतजामात कैसे थे कि हमलावर बुर्का पहन कर दागल हुए और तालिबल मुग वे कमरों में घुसकर उन्होंने उनको निशाना बनाने की कोशी जा इंतिजामात की अब क्या आपडेट्स है इस वागी के बाद प्रिसकान पर से खिताब करती हुए इंस्पेक्टर जनर्स अलाओदीन महसूद ने कहा कि इस साल उन्होंने 253 अदारे चिक किये हैं जिसमें सब्तर हजार से जायत को नोटिस जारी किये गए उनको अदायत जारी की गई है कि वापी सिकूर्टी सुरतियाल को बेहतर बनाए असलमें यह जो तालीम अदारा था यह बिलकल सड़के किनार था इनुवरस्टी की काड़ बिलता और यहां पर इनके अपने चोकिदार थे अगर इनके साथ पूलिस पाड़ नहीं था आई जी पी ने ये भी कहा कि इस सूबे में तालीम अदारों की तादाद जो है वो साथ हजार से जायद है जो कि पूलिस नवरी की कुल तादाद पच्चासी हजार है उनने का कि यह नाममके ने कि हम अदारी को पूलिस सिकूर्टी पराम कर दे तमान तालीमिदारों के मुन्तजिमिन को हिदायद की गई है कि वाफ ने अपने इंतिजामात खुद करें ये भी एक तालीमिदार था मगर ये बहुत सुबा सहरे था और किसी को शक नहीं था कि ये इसी किसम का अमला होगा ये इंतहाई सौक्ट कारन अब था शमीर मुमीद हैस्ता का वाकिया मस्तक्विल में ना हो अपटेट्स तूसर जानब जैसे जैसे दाइश शाम और इराक में शिकस्त के करी पहुंच रही है उससे पना पैगाम फैलाने में भी अप मुश्किलात का सामना हो रहा है तन्जीम पर नज़र रखने वालों का कहना है कि पिछले कुछ मा में दाइश के प्रॉपगेंडा में वाजए कमी आई है मिदान जंग में नाकामी के बाद अब ये तन्जीम खौफ औहरास प्हलाने के लिए क्या तरीख आजमा रही है चांते हैं इस रिपॉर्ट में इस्लामिक स्टेट नामी ग्रोह की जानब से शाया करदा एक हालिया विडियो ये देखने में रक्का लग रहा है वो ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जैस्लामिक स्टेट की फाज़ अभी भी एक फाल पूछ है लेकिन मेरा मुटँ एक वीरान शहर में सिर्फ एक ट्रक में तीन अफराद हैं ये इस से बहुत मुझतलिफ है जो वो पहले किया करते थे चाली विंटर bleम के अगासे ही उसके प्रपगैंडर का जाई़ा ले रहे थे इस्लामिक स्टेट पहले से बहुत कम फाल हो चुकी है लेकिन अक्तूबर में तो इसकी जानब से बिलकुल खामोशी थी और मेरे ख्याल में इसकी वज़ा ये है कि बिलخصूस रक्ता और बैयादन के आस पास खाइम उनका मीडिया सेंटर को तबा कर दिया गया है दाइश के जेरे कबजा एक साल में बहुत कमी हो चुकी है तो उनके पास विडियोस बिनाने के लिए मवाद में भी कमी हुई है इसके इलावा इतिहादी अफ़ाज ने भी उसके प्रपगेंडर की एहमियत का एहसास करते हुए उसके मीडिया उपरेशन को निशाना मनाना शुरू किया पिछले सालों में आइसिस के प्रपगेंडा का मकसद दूसरे मुलकों से जंग्जियों को अपनी ख्याली जन्वत में आकर बसने की तरगीब देना था अब वो लोगों से एराक और शाम आने को नहीं कह रहे है इसकी जगह अब उनका जोर इस बात पर है कि वो लोगों को उनके मुलकों में देशित गर्दी पहलाने की कारवाईयों पर माल करें यह वो मुक्ता है जिस पर इस्लामिक स्टेट का प्रॉपगेंडा काम्याबी का दावेदार है किसी सुबूत के बगएर उनका कहना है कि वो दुनिया में किसी भी चगह देशित गर्दी के हमले कराने की अहलियत रखते हैं जैसे के गाड़ियों के इस्तवाल से लंडन, न्यू यॉर्क और दीगर यूर्पी ममालक में किये गए हमले विंटर के मताबक आईसिस के प्रॉपगेंडर को दर्करार रखते हैं इसके बावजूद के ग्रॉप को जंगी अतबार से शिकस्त हो चुकी है तो देखना ये है कि आलमी नश्रियाती एदारे दाइश की इन कारवाईयों पर क्या रद्धे अमल देते हैं क्योंकि इस तहरी की सोच और तन्जीम को जिन्दा रखने के लिए मीडिया का किरदार इतहाई आहम है आईसे इसकी जानब से जारी शुदा ताज़ा विडियो में दावा किया गया है कि मिसर का जजीरा नुमा सनाई उसके कबजे में आ जाएगा उसके जंग्जियों ने पिछले हफ़ते इस लाखे में गायम मच्छिद पर हमला किया था जिससे तीन सौ से जायर अफराद हलाग हो गए थे हमरी रिज्वल की रिपोर्ट के साथ अमान अज़र उर्दू वियो ए कैथलिक मसीहियों के पेशवा पोप फ्रेंसिस ने आज बंगला देश में एक बड़े मज़बी इज्वास से खिताब किया इस मौके पर ढाका के सोहरवर्दी उद्याहन पार्क में एक लाख के करीब लोग मौजूद थे आज के दिन पोप मुख्लिफ मजाहिब के लोगों से मुलाकात के दोरान 18 रोहिंगिया पनागजीनों से भी मिलेंगे इस से पहले मियान मार्क के चार उज़ा दोरे में रोहिंगिया का नाम ना लेकर जिकर ना करने पर पोप को तनकीद का सामना भी है और भारत के मदारस में तालीम को जदीद बनाने की कोशिश पर एक रिपोर्ट आपके लिए हम लेके आएंगे प्रोग्राम में आगे चल जाए और अमरीका के साबिक खज़र बराक अबाम में है जहां उन्होंने आज दलाई लामा और विज़र आजम नेंदर मोदी से मुलाकात की है पाकिस्तान के बारे में उन्होंने क्या कहा जानने के लिए आए हमारी वेबसाइट उदू-वियो-ए-डॉट-कॉंटर और यहां वाशिंटन में ईदू-मिलाद नभी के सलसले में उन्होंने समा में भी आपको लेके चलेंगे कुछे दिर में लेकिन पहले आए देखते हैं कुछ एहम बैनल अकवामी ख़दों के चल्ट क्या वर्ल्ड वियू में अक्वाम मुतहिदा के इंसानी इंदाद के चीफ मार्क लुकॉफ ने सौधी अरब और उसके तहादियों से यमन की नाकवंदी को मुकमर खत्म कराने का मतालबा किया है तहम उन्होंने इससे बैनल ख़वामी गवानिंग की खिलाफ फर्जी करार देने से इंकार कर दिया है अमरीकी वजीर दिपाके मताबिक विए कि शुमाली कोरिया के सिलसले में सपार्थी कोशिशों का कोई फायदा नहीं और ये कि अमरीका से पार्थी जराय से मामने के हल की कोशिशी करता रहेगा इसे कब टरंप इम्तिजामिया तमामों मालिक से शुमाली कोरिया से तालुगात खतम करने का मिकालबा कर चुमावे की नौमंदकेप सगर ने आला फोजी उहदादारों को काबिना में एहम उहदों पर फायस कर दिया है टीवी पर आर्मी की जानिब से मुगावे हकुमत के कंट्रोल हाथ में लेने का ऐलान करने वाले फोजी जनरल को निया वजीर खारजा जबके एर्फोर्स चीफ को महितमे जरात और जमीन का लजीर बना दिया गया है अपलिशन को पाविना में कोई उघदा मही दिया गया अर्जंचिना की बहरिया ने दो हफते पहले लापता होने वली आब्डॉस की पलाश की कारवाईयां खितम कर दी है अब्डॉस ने अमले के जवाले सब्केदी अर्जंचिना के सब्केद्म् ँया है एक वक्त था जब बरे सगीर में दीनी मदारिस बच्चों की तालीम और तर्बियत का एक मौतबर जरिया से आच इनका तालुक इंतहा पसंदी से जोड़ा जाता है भारत में मरकजी हकूमत पिछले कई सालों से मदारिस के नजाम में इसलाहात लाने की कोशिश कर रही है उस दन में शमाली रियास्त उत्र पूर्देश की हकूमत पिपर असलाम स्कूलों में मुसाब को जदीद बनाने का फैसला किया है असाथशा और तालबिम इस बड़िली के बारे में क्या सोच रही है देखते हैं इस रिपोर्ट में उत्तर परदेश्ट की हुकूमत के मताबिक नए तालीमी साल से रियास्ट के मुस्लिम दीनी मदारस में National Council of Education Research और ट्रेनिंग की किताबों को मतारिफ कराया जाएगा 1901 में भारती हुपूमत की जाने जाने वाला ये खुबमफ़तार एदारा स्कूलों की सथा पर तालीम के लिए राहिमाई फरहां करता है हम तो बेरकुल हेंडरे पर जिर्फ खुश हैसमे नराज़गी कोई बात नहीं है ना खुश ही कोई बात नहीं है सबसे पहले बात यहाला है कि आम तर पर लोग मदरसे में ये समझते हैं कि सिर्फ अरभी और फृर्षी की दिनीयात की पढलाई होती है ठालंकी ऐसा नहीं है मदरसे में जाने लिए पर अल्पन का इजारा किया है उनका एक एतरास ये है कि हुकूमत के इस एक्दाब के मकासिद बाज़तर करने की गुंजाईश हमेशा रहती है लेकिन बेहतर कौन करेगा मुडिफाई कौन करेगा क्या बाहर से बेठे वे लोग करेंगे या इंटर्नल होगा तो हमारा कहते है सेल्फ रेट्रस्पेक्शन खुद इहत्साइश है और खुद से कम्यूनिटी के जो एल्डर्स हैं जो रिलिजिस स्कॉलर्स हैं इस आइडिय को प्रुमोट करने वाले नर्चर करने वाले चलाने वाले लोग हैं उनके ओपर चुड़ते सबसे पहले हम इस सरकार के इस पहल का हम स्वागत करते हैं कि NCRD का पैटर्न आये अगले सत्र से उससे क्या है मदर्सों के जो एजुकेसा ने उसमें गुर्वत्त आएगी रियास्त की हुकूमत के मताबिक इस एकदाम का मकसद इसलामी स्कूलों में निसाब को बहतर बनाना और उन्हें पबलिक और प्राइवेट स्कूलों के बराबर लाना है इसलाम ने कहीं पर भी एजुकेशन और इलियस एजुकेशन को डिवाइट नहीं किया है बैसिकली जो ही मन बीन की जरुषछ ए जिससे इनसान तरक्ि कर सके जिससे कوم तरक़्ी कर सके जिससे मुल्क तरक़्ी कर सके जो इनसान की दिवे नफ़खश है रिपोर्ट की मताब क इस वक्त रियास्त में 16ँजार मधारिस है 7060 हगोमत के नघजशे चलते हैं मिसाद में तबदीली रियास्त के तमान इसलामी स्कूलों में लाई जाएगी रितल जोशी के साथ निलो फर मुगल अर्दू भी होए और अब कुछ बात अमरीका की हद से जादा इस्तमाल करने से हलाक हो रहे है कैसे पैदा हुआ और क्यों तेजी से बढ़ा है आई देखते हैं इस रिपोर्ट में अमरीकी रियास्त फ्लेडल्फिया के इलाके किंसिंट्रिम की गलियों में हर रोस कई अमरीकी नशावर अद्वियात की जियाती के बाइस हलाक हो रहे हैं नशे के आदी एंथनी का कहना है कि उन्हों यह सब अपनी आँखों से देखा है मैं नशा करने के लिए ट्रेन की पट्री के पीछे गया तो वहाँ एक शखस मरा पड़ा था वो कई रोस से वहाँ पड़ा था वो किसी का बच्चा बाप या भाई था अमरीका में मसकन अद्वियात की वबाद डाक्टरों की जानिब से आपसी कोड़ों जैसी अद्वियात के जरूरत से ज्यादा तद्वीज किये जानिब दुनिया में कहीं भी ऑपियोइट का इस्तिमाल इस तरह नहीं होता जैसा अमेरिका में हम दुनिया की अबादी का पांच फीसद हैं लेकि दुनिया की पचासी फीसद नशावर अद्वियात इस्तिमाल करते हैं 1999 से अब तक एक लाग तरासी हजार अमवाद इन सकुनावर अद्वियात की वज़ा से हुई ये बाट्रीस में ज्यादा ताकतवर मस्तिमाल इस तियारी के बाइस इस शरह में चार गुना इजाफा हो गया है मसकन अद्वियात दर्द को दूर करती हैं लेकिन इनके साइड इफेक्स शदीद हो सकते हैं ये दूसरी अद्वियात के साथ मिलाकर इस्तिमाल करने से इंसान इनका आदी हो जाता है मरीजों की जानेब से डॉक्टर्स को स्कोर दिये जाने वाले निजाम के बाइस डॉक्टर्स पर बहुत ज़्यदा दबाओ हैं कि वो उन अद्वियात को तजवीज करें जो मरीज चाहते हैं मसकन अद्वियात दर्द को दूर करती हैं लेकिन इनके साइड एफेक्स शदीद हो सकते हैं और इन्हें दूसरी अद्वियात के साथ मिलाकर इस्तमाल करने से इंसान इनका आदी हो जाता है चुंके लोग गलियों में अदवियात नहीं खरीद सकते तो वो इसका मतबादल दास डॉलर वाला हिरोईन का पैक खरीद लेते हैं किंसिंटन की कुछ जोगंत खुले आम डिकती हैं और नशे के आदी अफराद को यहां मुल्ध भर के मकाबले में सस्थी तरीन और ताकतवर तरीन हेरोईन दिस्तियाब है एक अंदाजे के मताबिक तकवीबन 25 लाख अमरीकी इंतहाई टाकतवर फेंटनिल समेथ मसकन अद्धियात के नशे के आदी हैं चीन में अमरीका की ब्लैक मार्किट के लिए बनाई जाने वाली फेंटनिल हिरोईन से 50 गुना ज्यादा टाकतवर है डेवी के मताबिक फेंटनिल की थोड़ी से मिक्दार को हेविन से मिला कर पीने से इंसान की हलाकत हो सकती है मेरे दोस्त ते इसका नशा किया तो मैंने इसका असर जाहिल करने वाली दवात तीन दफ़ा इसे पिलाई ताके वो होश में आ सके लेकिन फिर भी वो नहीं बच पाया माहरीन का कहना है कि मसला सिर्फ अमबात और नशे के आदी अफराद की तादाद में इजाफा ही नहीं बलके इसका मौशरे के मुक्तिब तबकों में आम होना भी है अब ही सफेद फार्म नौजवानों और ऐसे लोगों पर असर अंदाज हो रहा है जिने अमरीका में तबच्ज़ मिलती है हलाकि माजी में सियाफ फार्म और दूसरी अकलितों में ये मसला मौशूद था अब सियासदान डॉक्टरों से मिलकर नए ज्रुक कावानिन पर काम कर रहे हैं हुकाम का कहना है कि इनका मकसद इन अद्वियात का नशारों पर दूसरी से इसके आदी अफराद में कमी है क्रिस सिंकन्स के साथ वर्दा खलील अर्दूवी ओए सियासी लड़ाई जगड़ा तो हमारी जिन्दगी का हिस्सा ही बन गया है इससे पैदा होने वाले तनाव को कम करने के लिए अमरीका में फूल बेचने वाली एक कमपनी ने एक मुनफरिद तरीका निकाला है वो नोगों कैसे मुस्कराट लेकर आ रहे हैं आप भी देखिए एक ऐसे रोज जब वॉशंटन डी सी कर्म धूप से नहाया हुआ था से लोगों को अपने अच्छे जबात के इसार का एक मौका दिया गया ये ठाई मीटर उची फुलों की दिवार टेलिफलोरा नामी एक कमपनी का प्राजेक्ट है यहां लोगों खुद अपने लिए ये अपने किसी खास रिश्टे के लिए कुल दस्ते लेने की दावत राम है जाहे आपका माज़ुता तालग इतना बागो बहार बेश्यक ना हो इसके पीछे ये ख्याल कारफरमा है कि लोगों को एक अलामती दिवार को गिराने की दावत दी जाए जो हम अपने आम जिंदगी और रिश्टे में खड़ी कर लेते हैं दो दिन बस लोगों ने इस पर कुल दोसु घंटे काम किया और आज सुबा हम यहां चार बजे पहुंच गए थे लोगों को पूल देना अच्छी चीज़ है ये जादो की तरह फैलता है मेरे खैल में इस जबरदस्ट आइडिया है फूल देने से पता लगता है कि आप किसी को कितना पसंद करते हैं हाथ के बने एक हजार बुकेश सुब से दुपैर होने तक गायब होना शुरू हो गए प्लیکसी क्लास पर जिसके सुराखों में बुकेश रखे गए हैं पूलों की इस दिवार की खतम हो जाने के बाद लोग लव आउट लाउड परसकेंगे रॉबर्ट राफेल के साथ सबाशा खान उर्दू वियोए दुनिया के मुटलिफ मुलकों के तरह अमरीका में भी एम लादू नर्मी की तखरीबात मनकित की जा रही है और सारा वाशिंटन में काहिं जौर्ड वाशिंटन इनिवर्स्टी की पाकिस्तानी स्टूड अस्सेशिशन ने इस मौके पर पाकिस्तान के मौरूफ कबाल फरीद याज और अर्बो मुहम्मद के साथ एक महफले के लिवाम किया और 26 नसलों से कवाली के फंसेवाबस्ता इन फंकारों ने कैसा जादू जगाया आईए देखते हैं झाल